हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त एजुकेटर ऑफ economics लव कौशिक स्वागत करता हूं आपका CA Wallah में। और दोस्तों आज की क्लास में मैं आपको कराने वाला हूं business environment का चैप्टर, जो कि One Shot में कंप्लीट होगा। छोटा सा चैप्टर है, 9 से 10 क्वेश्चन यहां से आ सकते हैं, तो थोड़ी सी देर में आपका बहुत कुछ कवर अप होने वाला है। और लास्ट में जो मैं आपको एमसीक्यू कराऊंगा आईसीआई स्टडी मटेरियल से उठा के, आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपने कितने सही किए हैं, तो कितना स्कोर है आपका ये मुझे ही पता लगेगा, ये बात आप भी जान पाओगे। तो शॉर्ट में चैप्टर खत्म कर देंगे, सारे कॉन्सेप्ट्स आपको कराऊंगा, मजा भी आ जाएगा और एक कॉन्फिडेंस आएगा कि हाँ थोड़ी सी देर में सर आपने इतना कुछ करा दिया। भाई ये जो business environment चैप्टर है ये चैप्टर नंबर 2 है BCK वाली बुक से। बेसिकली आपको बताऊं बिजनेस economics के अंदर 5 चैप्टर है, बिजनेस एंड कमर्शियल नॉलेज के अंदर 6 चैप्टर है आईसीआई के करिकुलम के हिसाब से। तो BCK का चैप्टर नंबर 2 business environment है और business environment के अंदर बेसिकली मोटे मोटे तौर पर 2 टॉपिक्स, इंट्रोडक्शन और एनवायरमेंटल एनालिसिस है। देखने में तो बहुत छोटे लग रहे हैं ये, भाई बहुत कुछ है इसके अंदर, बहुत बड़ी बड़ी चीजें इसके अंदर है। तो जब चैप्टर के अंदर आ, घुसेंगे तो हर एक एक चीज पढ़ाई जाएगी। और घुस गए हैं देखो ऐसे, ये लिखा है meaning of business environment. Business environment का मतलब समझाने से पहले एक वर्ड यहां पर इस्तेमाल हो रहा है एनवायरमेंट, उसका मतलब जान लो। business environment का मतलब ऐसे ही दिमाग में घुसने लग जाएगा। साइंस का वर्ड है एनवायरमेंट। एनवायरमेंट का मतलब होता है हमारे आसपास की सारी चीजों का सम टोटल, चाहे वो हमारे आसपास की चीजें जिंदा है, चाहे वो हमारे आसपास की चीजें डेड है, जो भी चीज हमारे आसपास है, पेड़ है, पौधे है, टेबल है, फर्नीचर है, पेन है, मोबाइल है, लैपटॉप है, हर एक चीज एनवायरमेंट है। क्यों? क्योंकि ये जो हमारे आसपास की चीजें हैं ना, ये हमें अफेक्ट करती हैं। कभी-कभी नेगेटिवली अफेक्ट करती है, कभी-कभी पॉजिटिवली अफेक्ट करती है। नेगेटिवली अफेक्ट करती है मतलब हमें नुकसान पहुंचाती है, पॉजिटिवली अफेक्ट करती है मतलब हमें फायदा पहुंचाती है। अब एयर में एक ऑक्सीजन नाम की गैस है, ये हम ले रहे हैं, हम जिंदा है, उसकी बदौलत फायदा हो रहा है। नेगेटिवली अफेक्ट करने का मतलब पोल्यूशन भी है बाहर, पोल्यूशन हमारी बॉडी को हार्म कर रहा है, नुकसान हो रहा है। शेर पिंजरे में है, देखने में मजा आ रहा है, फायदा हो रहा है। शेर पिंजरे से बाहर निकला, झपट्टा मार के खा गया, नुकसान हो रहा है। यार तुम्हारे फ्रेंड्स भी, फैमिली भी, पौधे भी, गमला भी, दीवारें भी, पंखा भी, एसी भी, बोर्ड भी, सब कुछ एनवायरमेंट है। और एनवायरमेंट की हर एक चीज किसी ना किसी तरीके से डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली ह्यूमंस को यानी हमें अफेक्ट करती है, हमारे ऊपर उनका प्रभाव पड़ता है। ऐसे ही कॉन्सेप्ट आया है business environment का। business environment का मतलब वो सारी चीजें जो बिजनेस के बाहर हैं लेकिन बिजनेस को इन्फ्लुएंस करती है, बिजनेस को अफेक्ट करती हैं। वो सारी चीजें कौन सी हैं? देखो छोटी छोटी बातें करते हैं। नंबर 1 आपको बताऊं, कस्टमर है, अब हम लोग कस्टमर है, हमें जो चीज ज्यादा खानी पसंद है, जो चीज पहननी पसंद है, जो चीज खरीदनी पसंद है, तो बिजनेस को वो अफेक्ट करेगी, बिजनेस उस चीज की सप्लाई बढ़ाएगी, उस चीज का प्रोडक्शन शुरू करेगा। ठीक है, जो चीज कस्टमर की डिमांड होगी उसके हिसाब से बिजनेस बदलना शुरू हो जाएगा, और ऐसा होता है बेसिकली, ऐसा नॉर्मली होता है। अब मैं तुम्हें जमाने बताऊं, खाने खाने के जमाने, अम, तो आजकल के समय के अंदर बेसिकली जंक फूड का चलन बहुत चल पड़ा है, चाइनीज फूड, इटालियन पास्ता वगैरह ऐसी चीजें। तो अब जो भी रेस्टोरेंट्स वगैरह खुल रहे हैं वहां पर ये पास्ता, इटालियन फूड मिल रहा है। पहले बहुत कम रेस्टोरेंट में ये चीज अवेलेबल होती थी, अब फैशन में है तो बदलने लग गई। टेक्नोलॉजी के हिसाब से बिजनेस बदलने लग जाते हैं, अपडेटेड टेक्नोलॉजी आती है तो अपडेटेड इंस्ट्रूमेंट्स बिजनेस यूज करते हैं। और देखो, मैं एक दुकान पे गया, मैंने उससे अपने मोबाइल फोन का कवर मांगा, मैंने कहा भैया मेरे मोबाइल फोन का कवर दे दो आप। वो दुकान वाले भैया ने कहा बड़ा पुराना फोन है सर आपका, हम ये कवर नहीं रखते। मैंने कहा अच्छा, क्यों? क्योंकि लोगों के पास अब ज्यादातर नए फोन है, नए फोन है तो दुकान पे भी नए कवर अवेलेबल है फोन्स के। कभी तुमने भी फील किया होगा, देखा होगा कि हाँ भाई जब वो चीजें पुरानी हो गई हैं तो उस हिसाब से बिजनेस भी पुरानी चीजों को अवॉइड करना शुरू कर देता है। जैसे सब कुछ अपडेट होता है, बिजनेस अपने आप में अपडेट होता है। तो बिजनेस को अफेक्ट करती हैं बाहर की चीजें। अब बाहर क्या है, बिजनेस के बाहर कौन कौन है? बिजनेस के बाहर बैठा है एल स्टेप, कम से कम एल स्टेप बैठा है। एल स्टेप क्या है सर, आपने क्या बोल दिया ये? एल का मतलब होता है लीगल दाव पेच, कानून बदलते रहते हैं, कानून के हिसाब से बिजनेस को बदलना पड़ता है। ठीक है, एस का मतलब है सोसाइटी, सोशल, जैसे कस्टमर के taste and preference, standard of living बदलता रहता है, बिजनेस को उस हिसाब से बदलता रह-, बदलना पड़ता है। अब नॉर्मल एक मैं, आ, सैनिटरी हार्डवेयर की शॉप की बात करता हूं, एक बड़ा पोर्श इलाका है, उस पोर्श इलाके में दरवाजे के लोक बड़े महंगे पासवर्ड वाले रखे जाते हैं, ठीक है, आ, मतलब लगाए जाते हैं दरवाजे में। तो वहां के हार्डवेयर की शॉप पे या लॉक वाले की शॉप पे महंगे और एक्सपेंसिव वो पासवर्ड वाले लॉक मिलेंगे दरवाजे के। अब एक हमारा इलाका है जहां पर कुंडी से वो ताला लगाया जाता है, और तो हमारे घर के पास जो हार्डवेयर वाला है वो सस्ते लॉक रखता है। तो देखा ना, बिजनेस बदलता है सिचुएशन को देख के, सोसाइटी को देख के, जैसी सोसाइटी में लोग रहते हैं वैसी चीजों की वो सप्लाई करता रहता है। फिर दोस्तों टेक्निक की बात करें तो टेक्निक को देखकर बिजनेस बदलने लगता है। फिर इकोनॉमी को देख के बिजनेस बदलने लगता है। इकोनॉमी में जो चेंजेस आते हैं, बेसिकली अगर चेंजेस की बात की जाए तो चेंजेस इकोनॉमी में सेंट्रल बैंक के हो सकते हैं। Central bank time to time money supply को इंक्रीज और डिक्रीज करता रहता है, इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज और डिक्रीज करता रहता है। तो बिजनेस को भी देखना पड़ता है, हाँ भाई मार्केट में इंटरेस्ट क्या चल रहा है, तो उस हिसाब से हमें भी ज्यादा इन्वेस्ट करने की जरूरत है या नहीं है। अभी चाहे चीजों को कोरिलेट नहीं कर पा रहे हो, लेकिन समझो कि बाहर कोई ना कोई ऐसा बंदा बैठा है जो एक्शन ले रहा है, उसकी वजह से जो हम काम धंधा कर रहे हैं, जो हम बिजनेस चला रहे हैं, वो बिजनेस अफेक्ट हो रहा है। और लास्ट में आया पॉलिटिकल, पी का मतलब यहां पर पॉलिटिकल है। आ, जो पॉलिटिकल दाव पेच होते हैं, कभी शांति चल रही है देश के अंदर, कभी खुशहाली है, कभी किसी कंट्री के अंदर वॉर सिचुएशन बनी हुई है, है ना, वहां पर बिजनेस अफेक्ट हो जाते हैं। वॉर सिचुएशन हो जाती है तो यार बिजनेस ठप हो जाते हैं। वो भी एक पॉलिटिकल मूव होता है। जब कोई कंट्री वॉर के लिए रेडी होती है तो मतलब पॉलिटिकल मूव लिया है उसने, है ना। शांति है तो चलो ठीक है, नॉर्मल चीजें चल रही हैं। तो मैं बोल रहा हूं कि बिजनेस के डिसीजन, उसकी परफॉर्मेंस, उसकी स्ट्रैटेजी, उसकी पॉलिसी को कुछ आउटसाइड में चीजें हैं जो बदल रही हैं। वो जो आउटसाइड में चीजें हैं ना, उन सब चीजों का sum total, sum up business environment होता है। डेफिनेशन क्या लिखी है? लिखी है business environment के बारे में। पेन का साइज पतला करते हुए देखते हैं, येलो कलर से हुई। हाँ जी, it includes all the external forces. External मतलब बिजनेस से बाहर हैं ये सारी चीजें, फोर्सेस हैं या फैक्टर्स हैं या कंडीशंस है, कुछ भी हो, that have some impact on business. बाहर की वो सारी चीजें जिसका कोई ना कोई इंपैक्ट हो बिजनेस पे, बिजनेस के डिसीजन पे, बिजनेस की स्ट्रैटेजी पे, बिजनेस के एक्शन पे, जो भी एक फर्म ले रही है, वो सब चीजें business environment है। और साफ लिखा है दे आर आउटसाइड फैक्टर्स, ये सब चीजें बाहर की हैं, that can lead to opportunities, threats and many other factors. यानी इन सब चीजों की वजह से बिजनेस के पास कभी-कभी अपॉर्चुनिटी आ सकती है। अपॉर्चुनिटी कैसी आई है, देखो यार, जस्टिफाई करना थोड़ा अजीब सा लगेगा, लेकिन आप समझो इस चीज को। एक बिजनेस है जो सैनिटाइज, सैनिटाइजर बना रहा था, हैंड सैनिटाइजर नहीं बिक रहे थे इतने, लेकिन जैसे ही कोविड सीजन आया तो उसके हैंड सैनिटाइजर बहुत सारे बिकने लग गए। देखा, अपॉर्चुनिटी आ गई ना उसके पास। थ्रेट की बात करें तो कोविड टाइम में जो ऑफलाइन कोचिंग सेंटर थे उनके पास थ्रेट्स आ गया, थ्रेट आ गया मतलब कोविड आया तो कोचिंग सेंटर बंद करने पड़ गए, बहुत सारी फर्म्स बंद हुई थी क्योंकि उसके अंदर कंटेजियस था कोविड, दूसरों तक ना फैल जाए, लॉकडाउन लग गया था, तो वो सब ऑनलाइन सिस्टम चल पड़ा। तो कभी थ्रेट कभी अपॉर्चुनिटी, business environment कुछ भी लेकर आता है, तो हमें अपडेट रहना पड़ेगा। अगर आप भी फ्यूचर में किसी बिजनेस से फैमिलियर होना चाहते हो, अपना ही खुद का बिजनेस खोलना चाहोगे साथ में, या घर वालों में किसी का बिजनेस खुलवाना चाहोगे, या आपके घर में किसी का बिजनेस ऑलरेडी चल रहा है, तो आपको भी समझना जरूरी है कि आउटसाइड बिजनेस बहुत सारी चीजें इंपॉर्टेंट है जो तुम्हारे बिजनेस को अफेक्ट करती हैं। वो कैसे करती है, पूरे चैप्टर के अंदर यही पढ़ना है। आगे दोस्तों, business environment की कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी कुछ बातें ऐसी हैं कि business environment बताता है कि आपको ध्यान में रखनी है क्योंकि ये रीजंस हैं। यानी business environment की फीचर्स पढ़ रहे हैं। कैसा है ये? पहला मल्टीफेसेटेड, फेस्टेड, मल्टीफेसेटेड है मतलब एक तीर से दो निशाने मारता है business environment. यानी कहता है कोई भी एक बदलाव आएगा तो उसके दो इंपैक्ट भी हो सकते हैं, दो क्या तीन भी हो सकते हैं। दो होते तो डबल फेसेटेड बोलते हैं, तीन है तो ट्राई फेसेटेड बोलते हैं, या और एक से ज्यादा होता है ना सबको मल्टी फेसेटेड बोलते हैं। मतलब मल्टी, बहुत सारे चेहरे हैं उसके। यानी कोई एक इंपैक्ट होता है, लाइक अगर बात करें कि business environment में एक बदलाव आया कि लोग हेल्थ के लिए अवेयर हो गए हैं।
भैया लोग हेल्थ के बारे में सोचते हैं, अपनी बॉडी के बारे में सोचते हैं, तो लोगों ने जिम जाना शुरू कर दिया। चलो ठीक है, जिम वालों का बिजनेस बढ़ गया, लेकिन लोग क्योंकि हेल्थ के प्रति अवेयर हो गए हैं तो जंक फूड वालों का बिजनेस फ्लॉप हो गया। देखा, हेल्थ के दो बातें हुई, जिम का बिजनेस टॉप पे, जंक फूड का बिजनेस डाउन। हेल्थ के प्रति अवेयर है तो कोल्ड ड्रिंक लोगों ने पीना कम कर दिया, नारियल पानी का बिजनेस बढ़ गया। तो एक बदलाव के दो एक्शन हो सकते हैं, एक अच्छा और एक बुरा, तो मल्टीफैसेटेड होता है। फिर फार रीचिंग हाई इंपैक्ट होता है, मतलब business environment में अगर आउटसाइड कोई चेंज आया है तो उसका फार रीचिंग मतलब बड़ी दूर तक इंपैक्ट जाता है। एक बार बदलाव हुआ था, अगर किसी ने उसको अडॉप्ट कर लिया, उसने उसको अपने अकॉर्डिंग ढाल लिया बिजनेस को, तो बड़े लंबे समय तक खेलोगे। लेकिन आप business environment के अकॉर्डिंग अपने बिजनेस को नहीं बदल पाए ना, वहीं कहानी फुस हो जाएगी। नोकिया का एग्जाम्पल इसमें माना जाता है। बोलते हैं 2008 के आसपास, 8-9 के आसपास तक नोकिया मार्केट का किंग था मोबाइल फोन का। उस टाइम पर उसने एंड्रॉइड अडॉप्ट नहीं कर पाया किसी रीजन की वजह से, और बाकी सारी कंपनीज ने एंड्रॉइड अडॉप्ट कर लिया, तो सारी कंपनी आगे बढ़ गई, नोकिया वहीं फुस्सी हो गया, फ्लॉप हो गया। तो देखा, एक छोटा सा इंपैक्ट था जिसने नोकिया को बंद कर दिया। बंद के नाम पे ही है, मतलब आज के टाइम पे नोकिया का इतना कोई वजूद नहीं है। जिस जिसने एंड्रॉइड यूज किया वो आज है, बढ़िया है। तो 2000 उस टाइम पे बताऊं तो ब्लैकबेरी नाम का भी एक फोन होता था, शायद आप जानते हो, वो भी अपना एक ऑपरेटिंग सिस्टम चलाता था, उसने भी उस टाइम एंड्रॉइड को यूज नहीं किया। अब गूगल एंड्रॉइड बना रहा था, उसने ऑफर भी किए थे, लेकिन लोगों ने ठुकराया भी, लेकिन नहीं कर पाया उसको अपने अकॉर्डिंग, मतलब ढाल पाया उसको। अगर ढाल लेता तो बिजनेस आगे तक चलता रहता। पहले भी राजा थे, अब भी राजा रहते, लेकिन राजा को रंक बनते हुए देरी नहीं लगती। ये business environment को समझना पड़ता है, ठीक है जी। फिर business environment डायनामिक है। डायनामिक का मतलब होता है ये इट कीप्स ऑन चेंजिंग, ये बदलता रहता है। लोगों के मूड बदलते हैं, गवर्नमेंट की पॉलिसी बदलती है, है ना, इलेक्शन होते हैं तो फिर नेता बदलते हैं, आरबीआई की पॉलिसी बदलती है, इंटरेस्ट रेट बदलते हैं, सब कुछ बदलता रहता है, कुछ भी कांस्टेंट नहीं है। Change is the only constant, बदलाव ही स्थिर है और कुछ स्थिर नहीं है। It is very difficult to understand business environment. Difficult को ही बोलते हैं कॉम्प्लेक्स। जब जब कॉम्प्लेक्स वर्ड लिखा आएगा तो समझना आप कि इसका मतलब है डिफिकल्ट। मतलब क्या है यार, business environment uh, मतलब बहुत सारी चीजें जो बिजनेस के बाहर हैं, एक एक हो तो समझ लें आसानी से, अरे बहुत सारी हैं इकट्ठी समझना बड़ा मुश्किल काम है, है ना। तो इन पार्ट्स में अलग अलग है, तो इन टोटलिटी इसको समझना थोड़ा मुश्किल काम है। तो मुश्किल है लेकिन इम्पॉसिबल तो नहीं, तो इसके अंदर घुसना पड़ता है ताकि काम धंधा बढ़िया चले, रोजगार बढ़िया चले। यार एक बात बताओ, नॉर्मल लेवल पे बात करते हैं, एक बिजनेस के लिए एम्प्लॉइज बहुत जरूरी हैं, एक बिजनेस के लिए उसके ऑनर भी बहुत जरूरी हैं, एक बिजनेस के लिए उसके कस्टमर भी बहुत जरूरी हैं, एक बिजनेस के लिए टेक्नोलॉजी के साथ चलना भी बहुत जरूरी है। अगर कोई ऐसी सिम कार्ड बनाने वाली कंपनी है जो अभी फोर जी नेटवर्क प्रोवाइड कर रही है, लेकिन नेटवर्क फाइव जी होगा, फिर सिक्स जी होगा, फिर सेवन जी होगा, वो तब भी फोर जी प्रोवाइड करती रही ना, तो वो बिजनेस बंद हो जाएगा। टेक्नोलॉजी के हिसाब से उसको अपडेट होना पड़ेगा। उस बिजनेस के एम्प्लॉइज को खुश रखने के लिए बिजनेस को सही तरीके के मेजर्स लेने पड़ेंगे, एक्शन लेने पड़ेंगे। उस बिजनेस के अगर कॉम्पिटिटर अच्छे हो रहे हैं, कॉम्पिटिटर बदलाव कर रहे हैं, तो उस बिजनेस को अपने कॉम्पिटिटर फर्म को देखते हुए भी खुद को बदलना पड़ेगा। अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी पहले बहुत ऊपर थी, आज वो बहुत नीचे हो गई है, क्यों हो गई है? क्योंकि उसने बदलते हुए एनवायरनमेंट को नहीं समझा। यह भी एक रियल लाइफ एग्जाम्पल है। मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी का नाम लेके किसी कंट्रोवर्सी में फंसना नहीं चाहूंगा, लेकिन एग्जाम्पल है तो है, आपको समझना चाहिए इनको। तो these are the basic characteristics of business environment. Next topic is importance of business environment, यानी तुम्हारे लिए क्यों जरूरी है कि तुम इस business environment को समझो। जरूरी भाई इसलिए, कुछ बातें पहले कर चुका हूं, कुछ बातें पॉइंट्स में लिखी है, क्योंकि business environment आपके लिए कुछ ना कुछ कभी-कभी वार्निंग्स लेकर आता है, खतरे, पता लग जाता है कि खतरा है। एक बैंक के लिए बात बताऊं आपको खतरे की, बैंक भी एक बिजनेस है। जब जब फेस्टिवल सीजन आता है ना, तो बैंक को पता होता है कि फेस्टिवल सीजन में दिवाली की बात करो तो इंडिया के अंदर लोग नया टीवी खरीदना है फेस्टिवल पे खरीदेंगे, नई बाइक खरीदनी है, नई कार खरीदनी है, नया फोन खरीदना है, ज्यादातर चीजें, मैं ये नहीं कह रहा कि पूरे साल कुछ खरीदते नहीं, मतलब फेस्टिवल सीजन में बहुत सारा सामान परचेज किया जाता है। तो बैंकों के अंदर उस टाइम पर लोग पैसा जमा नहीं करा रहे होते, उस टाइम बैंकों से लोग पैसा निकाल रहे होते हैं। तो बैंक को पता होता है अब बैंक के पास कैश की शॉर्टेज होने वाली है, यानी बैंक ने पहले ही देख लिया थ्रेट है, ये वार्निंग मिल गई है बैंक को। अगर बैंक ने business environment समझा होगा तो, तो बैंक अपने पास अप्रोप्रिएट मेजर लेके कैश की सुविधा प्राप्त करके पहले से रखता है, पहले से अलर्ट रहता है, सतर्क रहता है, सावधान रहता है। समझ रहे हो? आपको भी अपने एग्जाम के लिए सतर्क और सावधान रहना चाहिए। तो बैंक थ्रेट को देख लेता है, और ऐसा फेस्टिवल सीजन होता है कि बहुत सारी मिठाई की दुकानों के पास अपॉर्चुनिटी होती है, एक महीने पहले ही वो तैयारी करने लगते हैं, दिवाली आ रही है, उसके बाद फिर भैया दूज भी आएगा, भैया दूज आएगा, अन्नकूट भी आएगा, और चार पांच त्योहार आते हैं लगातार, तो मिठाई बनाना पहले से शुरू कर देते हैं, धड़ाधड़ धड़ाधड़ धड़ाधड़। अपॉर्चुनिटी भी आती है। जब पंद्रह अगस्त आ रहा होता है ना, इंडिपेंडेंस डे, एक डेढ़ दो तीन महीने पहले मंजा बनना शुरू हो जाता है, सद्दी पतंगे बननी शुरू हो जाती हैं, होली से पहले ही कलर पैक होने शुरू हो जाते हैं। लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी भी होती है business environment, ठीक है। हर साल इट कीप्स ऑन चेंजिंग, है ना। तो बेसिकली ये डिटरमाइन करता है लोगों के लिए opportunities as well as threat, and it give direction for growth. अगर आपने business environment समझ लिया तो आप ग्रोथ के लिए तैयार हो। business environment खुद आपको डायरेक्शन प्रोवाइड करता है कि तरक्की आपकी ऐसे होगी।
कोविड टाइम में जब ऑफलाइन कोचिंग सेंटर बंद हुए तब से ही टीचर्स ने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर एजुकेशन प्रोवाइड करना शुरू किया, क्योंकि यही ग्रोथ बनती है। मैं भी आपके सामने हूं, ठीक है दोस्तों। एंड, uh, कॉन्टिन्यूस लर्निंग है, लगातार यहां पर कुछ ना कुछ सीखना ही है। ये नहीं कि एक बार टेक्नोलॉजी फोर जी से फाइव जी हो गई तो फाइव जी से कुछ बदलेगा नहीं, नहीं, ये बदलता रहेगा, दुनिया बदलती है, बदलते चेहरे, बदलते नकाब, बदलते बिजनेस, बदलते प्रोडक्ट। अब कपड़ों की बात ले लो, मैंने तो पुरानी मूवीज देखी है अमिताभ बच्चन की, जिसमें अमिताभ बच्चन ऐसी पैंट पहनता था कि जो नीचे से खुली खुली होती थी, है ना, बेल बॉटम बोलते हैं उसको। फिर चली नैरो बॉटम, एंकल लेंथ, पता नहीं क्या क्या फैशन चल रहे हैं, तुम्हें ही पता होंगे। तो समय के अनुसार सब कुछ बदलता रहता है, तो बिजनेस भी सीखते रहते हैं। और इसके हिसाब से यार किसी किसी बिजनेस के पास मौके भी होते हैं कि वो अपनी इमेज बिल्ड कर सकते हैं। जिसने अच्छे से इन्वायरमेंट को भापा है, परखा है, जांचा है, समझा है, वो अपनी इमेज बिल्ड कर सकते हैं। एलआईसी इंश्योरेंस कंपनी है, जब भी इंश्योरेंस का नाम लेते हैं सबसे पहले एलआईसी नाम क्यों आता है? एलआईसी ने बहुत सारे काम ऐसे किए हैं, लोगों के दिमाग पे छाप बनाई है। मैंने देखा कि काफी सारी जगह उसने सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरी की हैं। बहुत सारी जगह पर जहां पर डस्टबिन नहीं होते थे, एलआईसी ने वहां पर कूड़ेदान लगवाए। अब कूड़ेदान लगवाए तो कूड़ेदान के बाहर लिखा होता था एलआईसी, तो जब भी कोई कूड़ा डाल रहा है तो देख रहा है, हाँ भाई, दिमाग में इमेज छप रही है। जब जब इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त का समय आता है तब तब अक्षय कुमार कोई आजादी वाली पिक्चर रिलीज कर देते हैं, है ना। तो उन्होंने भी अपनी एक ऐसी इमेज बिल्ड की है। तो अक्षय कुमार इसका एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगा, अक्षय कुमार, ठीक है। और दोस्तों कंपटीशन की रिक्वायरमेंट को मीट करने के लिए भी it is very important to understand business environment. तो बेसिक थिंग्स है ये, और जो कि इंपॉर्टेंट है किसी भी बिजनेस को समझने के लिए, बिजनेस को समझने के लिए या फैक्टर्स आउटसाइड बिजनेस समझने के लिए, ठीक है जी। आगे पहुंचते हैं, आगे बढ़ते हैं। Now we have to study the relationship between organisation and its environment. भाई ऑर्गेनाइजेशन है और एनवायरमेंट है, ऑर्गेनाइजेशन हो गया बिजनेस, बिजनेस के बाहर की चीजें एनवायरमेंट, इनके बीच में क्या रिश्ता है, क्या तालमेल है, यहां से भी क्वेश्चन बैठता है, ठीक है। ये आपस में इंफॉर्मेशन को हेराफेरी करते हैं, इंफॉर्मेशन बदलते हैं, एक दूसरे से एक्सचेंज करते हैं। बायर के बिहेवियर से बिजनेस को कुछ पता लगता है, बिजनेस के बिहेवियर से बायर को कुछ पता लगता है। Basically they supply, they exchange resources for each other. Society से बिजनेस को रिसोर्स मिलते हैं, बिजनेस भी गुड्स एंड सर्विस बना के सोसाइटी को देता है, तो एक्सचेंज चलता है सामान का इधर उधर। And exchange of influence and power, ये पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। बिजनेस और बिजनेस का एनवायरमेंट, ये एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करते रहते हैं। कभी-कभी हम इस सिचुएशन में होते हैं कि बिजनेस हमारे अनुसार चले, कभी-कभी बिजनेस इस सिचुएशन में होता है कि हम उसके अकॉर्डिंग चले। बिजनेस ने खुद बदला नेटवर्क थ्री जी से फोर जी, हमने खरीद लिया ना, तो बिजनेस ने इन्फ्लुएंस किया हमें।
समझे? जब हम बिजनेस को इन्फ्लुएंस करते हैं तो हम अपने चेंजेस बताते हैं। लाइक हम हेल्थ कॉन्शियस हो जाएंगे तो हम हेल्थ वाली चीजें ज्यादा जो अच्छी होंगी, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स लेंगे, तो बिजनेस भी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट ही सप्लाई करेगा। अब मैं तुम्हें बताता हूं छोटा सा लेवल का एग्जांपल। भाई मेरे घर के पास एक छोले भटूरे वाले अंकल है, वो छोले भटूरे की दुकान लगाते हैं। अब वहां पर क्या है, वो लोगों को ना तरी वाले छोले खाने ज्यादा पसंद है जिसमें पानी ज्यादा होता है, ठीक है। और पहले वो सूखे छोले बनाते थे, तो अब लोगों ने बोला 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 बार बार, तो फिर कुछ दिनों तक उनके छोले भटूरे बिके नहीं, क्योंकि वो नहीं बना रहे थे पानी वाले छोले। फिर उन्होंने पानी वाले छोले बनाने शुरू किए, तो फिर कस्टमर वापस आ गए। तो कभी-कभी कस्टमर के अंदर वो पावर होती है कि वो इन्फ्लुएंस कर दे सामने वाले को कि तुम ये रखोगे तो ही हम खरीदेंगे। होता है, इट हैपन्स। ये तो एक लोकल लेवल का एग्जांपल बताया मैंने आपको, मतलब इसलिए कि चीज तुम्हारे दिमाग में बैठे, ठीक है। आगे दोस्तों, इन्वायरमेंटल इन्फ्लुएंस ऑन बिजनेस। कभी-कभी इन्वायरमेंट बिजनेस को बदलने की पूरी पावर रखता है और बदलता तीन फॉर्म में है। एक, यहां से जरा पेन का कलर सेलेक्ट करते हैं, कोई दूसरा इस बार ये वाला, हाँ, एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्स बदल देता है किसी भी बिजनेस के, like policy, procedure, action, budget वगैरह जो भी कोई बिजनेस बना रहा हो तो वो इन्वायरमेंट को देखते हुए बदलता रहता है। मतलब अभी अगर हमने सोचा था कि एग्जाम्पल के तौर पे मेरा एक कोई एक पर्टिकुलर बिजनेस है और मैं इस साल पांच लाख रुपए खर्च करूंगा इंफ्रास्ट्रक्चर पे, ठीक है। फिर business environment में कुछ बदलाव हुए, बदलाव ये हुए कि अब बिजली महंगी कर दी सरकार ने, ठीक है, सीमेंट महंगी हो गई है, पत्थर महंगे हो गए हैं, बिल्डिंग बनना महंगा हो गया है, डबल हो गए हैं सबके प्राइस। तो अब मुझे पांच करोड़ नहीं, मतलब पांच नहीं, दस खरीदने की जरूरत है, दस खर्चने की जरूरत है। तो मेरा बजट ही बदल गया उस हिसाब से, जिस हिसाब से चीजें महंगी हुई हैं। अब वो जो चीजें बाहर से महंगी हुई है मेरे हाथ में थोड़ी थी वो, तो बाहर कुछ बदला, मेरा बजट बिगड़ गया या बदल गया। अब पेप्सी और कोक है, मान लो कोक ने कोई नया फ्लेवर लॉन्च किया है, तो पेप्सी को भी अपना कुछ बदलाव लाना पड़ेगा ना, पेप्सी को भी उसको देखना पड़ेगा नया फ्लेवर लाना है नहीं लाना। तो नया फ्लेवर लाना बेसिकली स्ट्रैटेजिक मूव हो जाता है कि नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है, है ना। तो पॉलिसी और स्ट्रैटेजी बदलनी पड़ जाती है। मेरे घर के पास बताऊं दो दुकानें हैं, एक राम की और एक श्याम की, ठीक है। दोनों कैश पे सामान बेचते थे, उधार कोई देता नहीं था। अब राम ने उधार देना शुरू किया तो राम का बिजनेस सही चलता है, लोग पैसे भी हाँ वापस करके जाते हैं, ठीक है। श्याम उधार नहीं देता तो उसका बिजनेस सही नहीं चलता। तो श्याम भी उधार पे देना शुरू कर दे तो उसका बिजनेस सही चलेगा या नहीं चलेगा, ये आप कमेंट सेक्शन में बताओ, फिर मुझे पता लगेगा कि आपकी business environment की अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई या नहीं हुई, ठीक है। फिर कॉम्पिटिटिव रिस्पॉन्स भी होता है। अब कॉम्पिटिटिव रिस्पॉन्स के यहां पर बात करें कि तो बिजनेस को मजबूर कर देता है एनवायरनमेंट कभी-कभी कि आप कुछ अलग करो, अलग करोगे तो ही चलोगे। अब वन प्लस के फोनों के अंदर कुछ ना कुछ अलग आता रहता है। जियो ने अलग करके दिखाया, जियो ने जो नेटवर्क लाया वो अलग करके दिखाया, ठीक है। जियो कुछ ऐप भी लेकर आता है, उसके अंदर अलग करके दिखाया, जैसा पहले किसी ने नहीं किया। तो कॉम्पिटिटिव फर्स्ट मूवर एडवांटेज मिल जाते हैं अगर आप कुछ ऐसा करते हो, ठीक है। और नाउ कलेक्टिव रिस्पॉन्स, ये भी एक है। कुछ बिजनेस को मजबूर कर देता है business environment कि तुम इकट्ठे हो जाओ, तुम्हारे अकेले के बस की कुछ नहीं है, तुम्हें इकट्ठा होना ही पड़ेगा। जैसे कि वोडाफोन और आइडिया दोनों को मर्ज कर दिया, तभी वो कॉम्पीट करने की सोच रही थी एयरटेल और जियो से, जो कि मुझे लगता है कि अभी भी कॉम्पीट नहीं कर पा रही है भाई। लेकिन मर्ज करने को तो हो गया ना, अकेले अकेले नहीं कर रहे थे। जब अकेला बंदा नहीं लड़ पाया तो टीम लेके आता है ना। सिचुएशन इंसान को बदल देती है, बस जो सिचुएशन बिजनेस को बदल रही है उसी सिचुएशन को बोल रहे हैं business environment, है ना। जितने वर्ड कहो इसके लिए उतने कम है, बहुत सारी चीजें हो सकती है business environment में, ठीक है जी। अगला टॉपिक हमारा है एनवायरमेंटल स्कैनिंग। स्कैनिंग का मतलब है एक बार उसको क्रॉस चेक बार बार करते रहना चाहिए, बार बार यानी आपको आ, लीगल फ्रेमवर्क को पढ़ते रहना चाहिए, गवर्नमेंट की पॉलिसी को चेकअप रख रखना चाहिए, सोसाइटी में जो ट्रेंड चल रहा है उसको चेक करते रहना चाहिए। लोगों के टेस्ट फटाफट से बदलते हैं, कभी कभी तो मिठाई के शौकीन होते हैं, कभी कभी चॉकलेट के शौकीन हो जाते हैं, कभी कभी उनका मीठा बंद हो जाता है डायबिटीज की वजह से, तो आपको भी उसके अनुसार प्रोडक्ट को बदलने की जरूरत है। कभी कभी टेक्नोलॉजिकल चेंजेस होते रहते हैं, कभी कभी पॉलिटिकल चेंजेस होते रहते हैं, तो कुछ भी बदलता रहता है यार, सबके मूड बदलते रहते हैं, आपको ही बिजनेस बदलना होगा उस हिसाब से। बिजनेस नहीं बदल सकते तो देखो मैं आपको बताता हूं, एक बहुत बहुत अच्छे लेवल का एग्जांपल बताता हूं। कमला नगर में, दिल्ली में कमला नगर में एक शॉप थी, वो वेडिंग कार्ड बेचती थी। सिर्फ वेडिंग कार्ड के नाम से वो शॉप जानी जाती थी, मैं उसका नाम नहीं लूंगा। किसी को वेडिंग कार्ड या फिर बर्थडे कार्ड वगैरह लेने हो तो वो कार्ड के बना के देते थे। फिर धीरे धीरे जमाना टेक्नोलॉजी का आया, लोग इनविटेशन कार्ड है ना व्हाट्सएप के जरिए सेंड करने लग गए, तो वेडिंग कार्ड बिकने बंद हो गए। और लेकिन इसी बीच में इस बिजनेस ने देखा लोग पूजा अर्चना में श्रद्धा में ज्यादा जुटे हुए हैं, तो साईं बाबा, खाटू श्याम, मा, जय माता दी, तो ये जागरण वगैरह के बिजनेस के अंदर इसने सोचा हाँ भगवान की पूजा होती है, आ, सब लोग श्रद्धा में होते हैं, तो ड्रेस इसने क्या किया, इसने किया भगवान की ड्रेस बेचना शुरू। मतलब जो भगवान की मूर्तियों पे ड्रेस चढ़ती है, क्योंकि लोग बड़े श्रद्धालु होते हैं तो वो बहुत दिल से पूजा करते हैं, और मतलब कुछ लोग डेली या फिर कुछ लोग किसी ओकेशन पे, यानी कभी-कभी वो ड्रेस चेंज करते हैं। तो इस वेडिंग कार्ड बेचने वाले ने इनका बिजनेस शुरू किया, तो अब इसका वेडिंग कार्ड का बिजनेस छोटा सा है और इसका बिजनेस बदल गया, बढ़ गया। क्यों? क्योंकि लोगों को देखते हुए इसने अपने बिजनेस को बदला। व्हाट्सएप को देखा इसने कि लोग अब इनविटेशन व्हाट्सएप से भेज देते हैं, मेरा ये काम धंधा नहीं चलेगा, मुझे यहां शिफ्ट करना पड़ेगा। तो भगवानों की ड्रेस को बेच रहा है, ये उनको बेच रहा है, फूल माला को बेच रहा है जो डेकोरेशन के काम आती है। तो कुछ कुछ अलग अलग चीजें करनी शुरू हुई। मैं बड़ा इन्फ्लुएंस हुआ इससे, मतलब मैंने भी सीखा कि हाँ ऐसे एनवायरमेंट बदला और इसने ऐसे अपने आप को बदला।
भाई बदला तो बदला, सही चीज चल रही है। हम्म, तो environmental scanning is also important. मतलब जो बातें बार बार रिपीटेडली कह रहा हूं सबकी सेंस सेम बनती है, कुछ अलग अलग वर्ड से उसके क्वेश्चन अलग अलग डिफरेंट हो सकते हैं, बस वो हमें टारगेट करने हैं। ठीक है जी, आगे पूरे चैप्टर की थीम तुम्हें एक फोटो के अंदर यहां पर लिखी हुई मिल जाएगी। पेन का कलर चेंज करके पढ़वाऊंगा इसको आपको मैं। देखो ये है components of business environment. Business environment के कंपोनेंट्स हैं, यानी business environment की फैमिली में किस किस को हम ढाल सकते हैं। कुछ इंटरनल है, कुछ एक्सटर्नल है। ठीक है, इंटरनल एनवायरनमेंट में बिजनेस के अंदर की चीजें होती हैं, लाइक बिजनेस का अपना वैल्यू सिस्टम होता है, बिजनेस के अपने मिशन, ऑब्जेक्टिव या टारगेट होते हैं। हर बिजनेस का अपना अलग स्ट्रक्चर होता है, स्ट्रक्चर भी होता है। हर बिजनेस का अपना कॉर्पोरेट कल्चर भी होता है। हर बिजनेस के अपने ह्यूमन रिसोर्स की अलग क्वालिटी होती है, उनकी लेबर यूनियन भी हो सकती है। ठीक है, physical resource and technological capabilities भी बिजनेस की होती है। ये जितने भी नाम लिए हैं ये बदलेंगे तो बिजनेस के बिहेवियर में चेंज आएगा ही आएगा, समझे। और फिर एक्सटर्नल, ये आ, किसी बिजनेस से बाहर की बातें हैं, ये माइक्रो लेवल पे भी कर सकते हैं, हम मैक्रो लेवल पे भी कर सकते हैं। माइक्रो लेवल का मतलब हो गया यार जो चीजें डायरेक्टली किसी बिजनेस को अफेक्ट कर रही हैं, और मैक्रो लेवल का हो गया ये मान लो कि ये ज्यादा बाहर की चीजें हैं, इनडायरेक्टली किसी बिजनेस को अफेक्ट कर लिया। अगर मैं नाम लूं यहां पर organisation, customer, competitor, market, supplier, intermediaries, brokers वगैरह हो गए, ये सब बिजनेस से सीधे सीधे जुड़े हुए नजर आते हैं। अगर आपका पेन बेचने का बिजनेस है तो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है, आपके सप्लायर भी होंगे, आपके ऑनर भी होंगे, मालिक मतलब पार्टनर भी हो सकते हैं, आप अकेले भी हो सकते हो, आपके कस्टमर भी होंगे, आपके कॉम्पिटिटर्स भी होंगे, तो वो बिजनेस से रिलेटेड है ना। लेकिन आपका बिजनेस गवर्नमेंट थोड़ी कर रही है, है ना, पॉलिटिकल थोड़ी कर रही है, विदेश थोड़ी कर रहे हैं, लेकिन ये भी चीजें आपके बिजनेस को अफेक्ट करती है। Economy, technical, political, global, socio culture, demographic, ये सब कैसे करते हैं ये पढ़ना है अब हमें। ठीक है, माइक्रो और मैक्रो से क्वेश्चन आना संभव है, आएगा ही आएगा, मतलब यहां से क्वेश्चन बनेगा भाई। एक क्वेश्चन यहां से बन सकता है, एक क्वेश्चन यहां से बन सकता है, एक क्वेश्चन यहां से बन सकता है। तीन क्वेश्चन मुझे इस इमेज में दिखाई दे रहे हैं बनते हुए। ठीक है, अगर मैं कह रहा हूं जो भी चीज पढ़ा रहा हूं रट्टा तो मारना नहीं आपको, क्योंकि ये सब्जेक्टिव पेपर है नहीं आपका, एमसीक्यू लेवल का पेपर है। अगर फिर भी आपको कोई दिक्कत, डाउट, परेशानी है, प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख दो यार, प्लीज लिख दो, ठीक है ना, मैं उसका जवाब दूंगा। फिर भी आपका कोई बड़ा डाउट है तो वो भी बताने की कोशिश करो। ठीक है जी, चलो जी, माइक्रो और मैक्रो दोनों हमने पढ़े हैं यहां पर, यानी माइक्रो और मैक्रो, और वो इंटरनल और एक्सटर्नल। तो इसके बारे में बताना चाहूंगा, स्वॉट एनालिसिस नाम की चीज है, इसकी फुल फॉर्म देख लो। business environment तुम्हें तुम्हारी स्ट्रेंथ, उसके साथ साथ में वीकनेस, उसके साथ साथ में क्या तुम्हारे पास खुशखबरी है, अपॉर्चुनिटी, और क्या क्या वार्निंग सिग्नल्स हो सकते हैं, थ्रेट्स, ये समझने में हेल्प करता है। और इसको ही बोलते हैं दोस्तों स्वॉट एनालिसिस।
S W O T. हमें अपने बिजनेस का स्वॉट एनालिसिस करते रहना चाहिए। जो भी तुम्हारा बिजनेस है, तुम्हारे बिजनेस की मजबूती क्या है, क्यों तुम्हारा बिजनेस सबसे अच्छा चल रहा है, अच्छा नहीं चल रहा तो क्यों नहीं चल रहा, या फिर अच्छा चल भी रहा है तो कोई वीकनेस भी हो सकती है कि किसी वजह से बिजनेस खराब भी हो सकता है, तो आपको पता होना चाहिए भविष्य में क्या अपॉर्चुनिटीज हैं और क्या थ्रेट्स हैं। ये पता कर लोगे तो business environment की आपको अच्छी नॉलेज है, ये माना जाएगा। और दोस्तों इसको अगर मैं बताऊं तो स्ट्रेंथ और वीकनेस आपके बिजनेस के अपने अंदर है, तो ये इंटरनल business environment होते हैं, यहां लिख भी दिया, ठीक है। अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स आउट ऑफ बिजनेस सोचने पड़ेंगे आपको, मतलब है तो रिलेटेड ही बिजनेस से, ये एक्सटर्नल business environment का हिस्सा है। अगर आपको elements of micro economic environment याद करने हैं, बेसिकली देखो यहां से उठाए हैं, यहां से, ठीक है, ये तो यहीं होगा, इंटरनल के नाम नाम देख लो बस। माइक्रो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट याद करने हैं तो ये कस्टमर है, इसको मैं सी लिखता हूं, कॉम्पिटिटर को भी मैं सी लिखता हूं, ऑर्गेनाइजेशन को मैं ओ लिखता हूं, मार्केट को मैं एम लिखता हूं, सप्लायर को मैं एस लिखता हूं और इंटरमीडिएटरीज को मैं आई लिखता हूं। और मैं यहां पर एक शॉर्ट फॉर्म बना देता हूं, पेन का कलर थोड़ा मोटा करते हुए इसको बोलता हूं कॉस्मिक। कॉस्मिक नाम से तुम इसको याद कर सकते हो, ठीक है। कैसे याद करोगे देख लो, ये तुम्हारे कस्टमर है, ये तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन है, ये तुम्हारे सप्लायर्स हैं, ये तुम्हारी मार्केट है, ये आई का मतलब तुम्हारा इंटरमीडिएटरीज है और सी का मतलब तुम्हारा, दो बार सी है ना, एक बार कस्टमर है तो एक बार कॉम्पिटिटर्स हो गए। ऐसे करके याद कर सकते हो, ये बिजनेस को अफेक्ट करते हैं। अब बात रही elements of macro level environment, तो इसके लिए अगर तुम याद करोगे तो मैं तुम्हें एक बात बताना चाहूंगा। आ, देखो पहले गिनवा देता हूं कौन कौन सा है। एक डी से शुरू हो रहा है डेमोग्राफिक, यहां आ जाते हैं वापस पीछे, आपके लिए आसान रहेगा, जो चीज आसान है वो कराऊंगा ना यार। देखो E P T G S D, E P T G S D, सबका पहले पहला लेटर ले लिया। आपको आसानी से अगर याद करना है तो देख लो, डीईपी का मतलब होता है डेप्रिसिएशन, फिर सरकार लगाती है जीएसटी, ये याद कर लो। डी का मतलब डेमोग्राफिक, ई का मतलब इकोनॉमिक, पी का मतलब पॉलिटिकल, जी का मतलब गवर्नमेंट और सॉरी ग्लोबल, एस का मतलब सोशियो कल्चर और टी का मतलब टेक्नोलॉजिकल। ये शॉर्ट फॉर्म बना के, और ये मैं यहां लिख देता हूं कॉस्मिक यार, आपको ताकि याद हो जाए, ठीक है, अपने अपने तरीके याद करने के। चलो जी, मतलब याद करके रट्टा मारना इतना जरूरी नहीं है, जरूरी है कि बस चीजें आपको समझ में आए, ठीक है। आगे आ, ये बता दिया कि हमारा था ये जीएसटी और साथ में डेप्रिसिएशन।
बस छह हो गए ना, छह इन्वायरमेंट आपको याद रखने हैं। आईसीआई के स्टडी मटेरियल में यही है और यहीं से लेना देना है। आगे बढ़ो जी, डेमोग्राफिक इन्वायरमेंट में कौन कौन सी चीजें आती हैं, यहां से क्वेश्चन बन सकता है और ये आपके बिजनेस को अफेक्ट करती हैं। लाइक पॉपुलेशन का साइज, जनसंख्या ज्यादा हो रही है तो सामान ज्यादा बनाना पड़ेगा आपको भी। ज्योग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है इलाकों का डिस्ट्रीब्यूशन, लोकेशन का डिस्ट्रीब्यूशन। एक इलाका ऐसा है मान लो जहां पर मेल ज्यादा रहते हैं, तो उस इलाके में आपको वो प्रोडक्ट बनाने की जरूरत है, बेचने की जरूरत है जो मेल के यूज में आएंगे। एक ऐसा है जहां पर बच्चे ज्यादा रहते हैं, तो उस इलाके में baby toys, baby oil, baby use product बनाओ यहां पर बच्चों के खेलने की चीजें। जहां फीमेल ज्यादा रहती है वहां पर क्या बनाना चाहिए, कमेंट सेक्शन में बता सकते हो आप। जहां फीमेल ज्यादा रहती है वहां पर बेसिकली ब्यूटी प्रोडक्ट्स की डिमांड ज्यादा होती है, तो वो बनाने चाहिए, ठीक है। एथनिक मिक्स होता है, थोड़ा सा एथनिक वियर्स होते हैं, आप समझते हो कि त्योहारों पर या शादी में पहन सकते हैं। इनकम डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से, मतलब जहां पर रिच लोग रहते हैं वहां पर लग्जरी आइटम्स बेचो, जहां पर पुअर लोग रहते हैं वहां पर थोड़े सस्ते आइटम बेच सकते हो। लेकिन मैं एक बंदे को जानता हूं, तुम बता सकते हो कमेंट सेक्शन में कि वो क्या खेल रहा है। यार उसकी जलेबी की दुकान है, एक जलेबी की दुकान स्लम एरिया में जहां पर वो सौ रुपए किलो जलेबी बेचता है, सौ रुपए नहीं है, एक सौ पच्चीस रुपए किलो हो गई अब, ठीक है। और उसी बंदे की दुकान एक पोर्श एरिया में, मैं इलाके का नाम नहीं लूंगा, वहां पर वो वही जलेबी तीन सौ रुपए किलो बेच रहा है। क्या कर रहा है वो? खेल रहा है ना, बिजनेस है भाई। तो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से भी आपका, जैसा लोगों का कपड़े भी तुमने देखे होंगे, कोई कपड़े कहीं सस्ते रेट पे होते हैं, वही चीज इलाका देख के या बंदों का इनकम स्टेटस देख के महंगे में मिल रही होती है। Economics का कॉन्सेप्ट भी यूज होता है इसके अंदर, प्राइस डिस्क्रिमिनेशन वाला। चलो जी आगे आते हैं, इकोनॉमिक एनवायरमेंट। इकोनॉमिक मतलब पैसों का एनवायरमेंट। सरकार के अगर बात करूं, आरबीआई, बैंक, इनमें कुछ बदलाव हो रहे हैं, पॉलिसी में बदलाव हो रहे हैं, तो उसका एनवायरमेंट। तो इकोनॉमिक पॉलिसीज की, economic system, economic system like government का भी डिसीजन ले रही है, कभी प्राइवेट डिसीजन सेक्टर डिसीजन ले रहा है, या दोनों मिलकर डिसीजन ले रहे हैं, it affects business. Economic condition क्या चल रही है, फैक्टर्स क्या चल रहे हैं, रिसेशन चल रहा है, डिप्रेशन चल रहा है, बूम चल रहा है, लीन चल रहा है, बिजनेस अफेक्ट होता है। रिसेशन के टाइम पर कोई भी बिजनेस नहीं चल रहा होता, बेसिकली ऐसा कहा जाता है। इकोनॉमिक पॉलिसीज, गवर्नमेंट की पॉलिसी क्या, आरबीआई की पॉलिसी क्या, मान लो आरबीआई ने बोला इंटरेस्ट रेट कम हो गया, इस बार रेपो रेट कम कर देंगे, बैंक रेट कम कर देंगे, कुछ भी कम कर दो, इंपैक्ट क्या होगा? कोई भी इंटरेस्ट रेट कम करने से मनी सप्लाई ज्यादा हो जाती है, लोगों के पास ज्यादा पैसा पहुंचेगा, तो लोगों के पास ज्यादा पैसा पहुंचेगा तो लोग ज्यादा पैसा खर्च करेंगे, तो देश के अंदर लोग खर्चा बढ़ा देंगे, अपना खर्चा बढ़ा देंगे तो बिजनेस जितने भी चल रहे हैं उन सबका सामान ज्यादा बिकने के चांसेस हैं, बिल्कुल चांसेस है, ठीक है जी। अगला, पॉलिटिकल और लीगल इन्वायरमेंट, यानी सरकार या कानून या इलेक्शन, इलेक्शन बोलूंगा पॉलिटिकल को, इसमें कुछ बदलाव होता है तो बिल्कुल बिजनेस में बदलाव आने के चांसेस हैं। लाइक कानून की अगर बात करें तो अगर किसी चीज को बैन कर दिया, लाइक अभी प्लास्टिक बैन किया, पॉलिथीन बैन किया, तो जो पॉलिथीन बनाने वाली फैक्ट्री थी बंद, फिनिश, गया ना बिजनेस। तो लीगल चेंजेस आने से बिजनेस बदलते रहते हैं, ठीक है जी। अब एक और आपको बिजनेस बताता हूं। गवर्नमेंट ने बोला है कि समय तो ठीक हो गया, जितने भी ऑफलाइन कोचिंग सेंटर्स हैं उसके अंदर बहुत सारी सुविधा होनी जरूरी है, लाइक फायर एक्सटिंग्विशर होना जरूरी है, फ्रंट एंट्री बैक एंट्री होनी जरूरी है। जो इसको फॉलो नहीं कर पा रहा वो सब बंद। तो जो गवर्नमेंट के रूल फॉलो नहीं कर रहा वो तो गई ना चीज, या उसमें फाइन लगेगा या पेनल्टी लगेगी, ऐसा कुछ होना है, तो बदल रहे हैं बिजनेस। सोशियो कल्चर, लोगों के कल्चर के हिसाब से, लाइक टेस्ट एंड प्रेफरेंस के हिसाब से चीजें बदलती हैं, लोग क्या प्रेफर कर रहे हैं उसकी बात कर रहा हूं यहां पर, ठीक है। जैसे जैसे जमाना बदलेगा, जैसे जैसे सोसाइटी में फेस्टिवल आएंगे तो फेस्टिवल वाली चीजें की डिमांड होगी, ठीक है, उस हिसाब से। टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट, लोगों को अब लाइक फोर जी से फाइव जी पे कन्वर्ट किया जा रहा है, आप समझ सकते हो कि बिजनेस बदलेंगे, अब फाइव जी वाले फोन की डिमांड ज्यादा हो जाएगी। ग्लोबल एनवायरनमेंट का मतलब all factors at international level, जितने भी फैक्टर अभी आपको कराए हैं उन सब की बात कर रहे हैं at international level. International level पे इन सभी फैक्टर्स का बदलाव, कौन कौन से फैक्टर्स की बात की है मैंने बेसिकली आपको बताया है, जीएसटी और डीईपी, इसमें से ये हटा दो तो एसटी और डीईपी, ये पांचों में कोई भी बदलाव होगा ग्लोबल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे, तो मतलब ग्लोबल एनवायरनमेंट की बात कर रहे हो। बेसिकली आपके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के कुछ कंपोनेंट्स थे। अब मुझे बताना कि आपको एक पेस्टल एनालिसिस भी होता है, यहां से भी क्वेश्चन बनता है। आप जब भी कोई बिजनेस रन कर रहे हो या किसी को सलाह देने वाले हो बिजनेस के बारे में, तो इन चीजों को भी कंसीडर करना। ये वही चीजें हैं जो पढ़ चुके हैं हम, बस दिया हुआ है कॉन्सेप्ट, तो इसलिए यहां से क्वेश्चन आने के चांस है। कुछ ऐसा भी है ना, हमारी चीजें कुछ एकेडमिक खेल भी खेल रही हैं क्वेश्चन बनाने पे, क्या फर्क पड़ता है, अपने नंबर आ रहे हैं यार, क्वेश्चन आने के चांस है यहाँ से। पेस्टल की फुल फॉर्म देख लो, एक एक लेटर से बनी हुई है यहाँ पर। पेन का कलर रखूंगा मैं यहाँ गुलाबी, ठीक है। ये पॉलिटिकल, ये वाला पी हो गया, फिर आगे इकोनॉमिक आया, सोशल एस आया, टेक्नोलॉजिकल टी आया, लीगल एल आया, इन्वायरमेंटल ई आया। बस इनको ही कंबाइन करके पेस्टल बना दिया। यानी इन चीजों को भी एनालाइज कर लो, इनके मेरिट्स डिमेरिट्स, हाँ, इनमें चेंजेस जो हो रहे हैं, बदलाव हो रहे हैं, उनको ऑब्जर्व करो और उसके हिसाब से अपने बिजनेस को रन करो। ये सलाह दी जाती है क्योंकि ये चीजें अफेक्ट करती है बिजनेस को। एक एक चीज पढ़ चुके हैं। इन्वायरमेंटल कैसे, इन्वायरमेंट में जो बदलाव आ रहे हैं वो भी बिजनेस को बदलते हैं, ठीक है। चलो जी आगे बढ़ते हैं। अब ये स्ट्रैटेजिक रिस्पॉन्सेज हैं टू द एनवायरमेंट. बिजनेस भी तो कुछ रिस्पॉन्स देगा एनवायरमेंट को बदलने के, वो सारी बातें डिस्कस की हुई है, ठीक है। इसी के साथ चैप्टर खत्म होगा, फिर हम करेंगे एमसीक्यू। 10 एमसीक्यू हैं सिर्फ, आपको फिर कमेंट सेक्शन में स्कोर भी बताना है कि आपने 10 में से कितने सही किए थे। हाँ, तो स्ट्रैटेजिक रिस्पॉन्स की अगर बात करें तो दो तरीके में इसको डिवाइड किया हुआ है, एक इंटरनल स्ट्रैटेजिक रिस्पॉन्स और दूसरा होलिस्टिक। होलिस्टिक को आप एक्सटर्नल बोल सकते हो, एक्सटर्नल स्ट्रेटेजिक रिस्पॉन्स है किसी भी बिजनेस का। एक administrative response, competitive response, collective response, ये वही रिस्पॉन्स है जो मैं पहले आपको पढ़ा चुका हूं। ये कौन से हैं देख लो वापस आके, आ आ आ आ आ आ आ, ये रहे, ठीक है ना, ये वाले रिस्पॉन्स मैं आपको पढ़ा चुका हूं दोस्तों, ये वाले थे, ठीक है। और फिर बनता है अपना, आ जाओ उस्ताद, एक्सटर्नल, मतलब कुछ बिजनेस लीस्ट रेजिस्टेंस होते हैं, कुछ प्रोसीड करते हैं विद क्वेश्चन, और कुछ डायनामिक रिस्पॉन्स देते रहते हैं। अब मैं इसको आपको बताता हूं, बहुत सारे बिजनेस लीस्ट रेजिस्टेंस, जो बीएसएनएल जैसी कंपनी है ना, ये भी मोबाइल फोन का नेटवर्क की कंपनी है, जैसे एयरटेल है, ये सरकारी कंपनी थी, बिजनेस बदलते गया, एनवायरनमेंट बदलता गया, इसने नहीं बदला अपने आप को, नहीं बदला तो हो गई पुस्सी, ठीक है। प्रोसीड विद क्वेश्चन, और क्वेश्चन मतलब ये वो कहते हैं ना, दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है, तो बस बड़े दिमाग लगा लगा के अपने स्टेप बाय स्टेप बिजनेस को आगे बढ़ा रहा है एयरटेल। एयरटेल का दिमाग देख लो, लेकिन रिस्की काम नहीं कर रहा, ठीक है ना। लेकिन डायनामिक रिस्पॉन्स जब चाहता है तब मन बदल लेता है, जो मन करता है वो करता है जियो, तो इसलिए जियो सबसे आगे है इंडिया में, ठीक है। ये भी एक रेजिस्टेंस के, अ, मतलब किस हिसाब से बिजनेसेस ने अपने आप को एनवायरनमेंट को देखते हुए बदला है, उसके एग्जांपल्स हैं। तो इससे भी आप एक सेट पैटर्न माइंड में घुसा सकते हो कि हाँ ऐसे बदलाव होते हैं, और क्वेश्चन को देखकर जज करेंगे कि हाँ उसका आंसर लिखना कैसे है। तो क्वेश्चन दोस्तों बेसिकली आपके सामने है, मैं क्वेश्चन पढ़ूँगा, आप वीडियो पॉज कर सकते हो, आप वीडियो पॉज कर दो क्वेश्चन पढ़ने के लिए, हैंड टू हैंड अपना, अ, आंसर कमेंट सेक्शन में दे दो। जैसे कि क्वेश्चन नंबर 1 लिखा है, आपको इसका इसका आंसर लगता है, जो इसका आंसर लगता है वो उसके साथ में लिख दो। अब मैं क्वेश्चन पढ़ा रहा हूं। Organisation depend upon which environment for input. Input के लिए यानी रॉ मटेरियल के लिए ऑर्गेनाइजेशन कौन से एनवायरनमेंट पे डिपेंड करती है। चार ऑप्शन है हमारे पास। एक टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट से इनपुट आता है, या सोशियो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट से आता है, या एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से आता है, या लीगल एनवायरनमेंट से आता है। दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में बताना इसका आंसर सुपर फास्ट तरीके से, ठीक है। मैं बता देता हूं, इनपुट्स, रॉ मटेरियल वगैरह एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से आते हैं, तो ये हमारा सी आंसर होने वाला है। तो ऐसे आपको प्रैक्टिस भी करनी है। Question number 2, environmental analysis helps in, जब आप एनवायरनमेंट को स्कैन करते हो, इंटरनल एक्सटर्नल की स्टडी करते हो, तो किस चीज में हेल्प आपको मिलती है? चार ऑप्शन है। Providing input for strategic decision making. अच्छा, इनपुट का मतलब, अ, आपको डिसीजन लेने के लिए कुछ क्लू मिलना इनपुट हो सकता है। यहां पर इनपुट का मतलब हमेशा रॉ मटेरियल नहीं होता, जैसे यहां पर मैंने बोला इनपुट का मतलब यहां रॉ मटेरियल भी है, ठीक है, और कोई इंफॉर्मेशन भी है, जो भी चीज क्लू मिल रही है। जैसे मिलते हैं ना खुफिया एजेंसी को कोई इनपुट मिल गया आतंकवादी के बारे में, ऐसा इनपुट भी दोनों मामले मान सकते हो आप, ठीक है। तो एनवायरमेंटल एनालिसिस हेल्प्स किस चीज में हेल्प करता है? स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग के लिए कोई इनपुट मिल जाता है इससे। एनवायरमेंट को समझोगे तो क्या तुम स्ट्रेटेजी अपनी अच्छी बना सकते हो? बना सकते हैं। Turning threat to firm's advantage, किसी मुश्किल को आप अपॉर्चुनिटी में क्रिएट कर सकते हो? हाँ कर सकते हैं, बैंकों को पता होता है।
बैंकों को यह पता होता है कि हाँ फेस्टिवल सीजन आने वाला है, तो आने वाले फेस्टिवल सीजन में लोग पैसे जमा नहीं कराएंगे, लोग पैसे जमा नहीं कराएंगे तो बैंक को क्या करना चाहिए, ऐसे वाले सीजन में बैंक लोन देना शुरू करता है। देखा, अपॉर्चुनिटी में क्रिएट कर लेता है उसको, कहीं ना कहीं से पैसे को जुगाड़ करेगा और एडवांटेज में आ जाएगा, बिल्कुल करता है। एंटीसिपेट अपॉर्चुनिटीज, एंटीसिपेट का मतलब अंदाजा लगाना, and to take optimal response, optimal का मतलब होता है द बेस्ट रिस्पॉन्स। या तीनों ही अच्छी बातें हैं, एनवायरमेंटल एनालिसिस से तीनों बातों का फायदा होता है। तो ऑप्शन डी लिखा है ऑल ऑफ द अबव, हम डी के साथ जाएंगे। मुझे लग रहा है पेन का कलर ऑरेंज ठीक लग रहा है इस बार लिखने पे ना, अब से इसको यूज करा करेंगे। Question three, trends relate to, trend किस बात से रिलेट करते हैं भाई, यहां से क्वेश्चन आने के चांस होते हैं। पहले मैं इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले आपको दिखाऊंगा कि ये टॉपिक कहां था। ये देखिए ट्रेंड नाम का शब्द लिखा था, चार वर्ड आपको लिखवाए थे, आपको ध्यान भी आने चाहिए, कनेक्ट, कनेक्शन भी फील होना चाहिए ना। ये देखो इवेंट, ट्रेंड्स, इश्यूज और एक्सपेक्टेशन, चार चीजें एनवायरमेंटल स्कैनिंग पे, ठीक है। कौन सी घटना हुई है उसके हिसाब से बिजनेस बदलता है, ट्रेंडिंग में क्या चल रहा है उसके हिसाब से बिजनेस चल, बदलता है, कोई कोई इश्यू प्रॉब्लम के हिसाब से बिजनेस बदलता है, और कभी-कभी उम्मीदों के हिसाब से बिजनेस बदलता है। चार चीजें इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आने के चांस होते हैं, इसलिए आईसीआई के स्टडी मटेरियल का ये क्वेश्चन आपके सामने पेश किया तीसरे नंबर का। तो एनवायरमेंट का रिलेशन किससे है? Happening of events in internal environment, कोई ऐसा इवेंट जो इंटरनल हुआ हो एनवायरमेंट के, या ग्रुपिंग ऑफ सिमिलर और रिलेटेड इवेंट्स, बहुत सारे इवेंट्स का ग्रुप बना रखा है उसकी बात कर रहे हैं हम, या demand made by interested group, या नन ऑफ द अबव। ऐसा कुछ नहीं है, आपको डिटेल में मुझे बताना है। डिटेल में भाई ये रिलेटेड इवेंट्स या जो भी चीजें हैं उनके ग्रुप के बारे में बात हो रही है, तो बी इसका आंसर है, बी के साथ जाएंगे, ग्रुप के इवेंट्स के बारे में बात हो रही है यहां पर, ठीक है जी। अगले पे आते हैं, लिखा है which of the following exhibit characteristic of business environment, इन चारों में से कौन सी business environment की कैरेक्टरिस्टिक है ये बताना है आपको। तो static, dynamic, complex and multifaceted और in short term reach. Short term reach, short term reach नहीं होती इसकी, तो फार रीचिंग होती है, लंबे समय। नोकिया वाला एग्जांपल दिया था ना, स्टैटिक नहीं होता, डायनामिक होता है, तो डायनामिक है और ये है, ये दोनों बातें पॉइंट वन, टू, थ्री और फोर, इसमें से पहला और चौथा पॉइंट गलत लग रहा है, तो दूसरा और तीसरा देखो कहां है, दूसरा और तीसरा, दूसरा और तीसरा लिखा है डी पे, तो फोर देखो कैसे ये लिखा दूसरा और तीसरा, यहां दूसरा चौथा, पहला दूसरा तीसरा, पहला तीसरा, ये तीनों गलत हैं, डी ठीक है। ऐसे में जब तुम्हें पहले से आंसर पता है तो यहां जा सकते हो। एक बार फिर यहां से पता भी लगना चाहिए कि आपको आ, चार होती है ना, एक आ, सबसे पहले लिखवाया था मैंने आपको मल्टीफेसेटेड, फिर फार रीचिंग, और फिर लिखवाया डायनामिक, और फिर लिखवाया था कॉम्प्लेक्स, ये चार बन रही थी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जी पांचवें क्वेश्चन पे अपने, और ये बोलता है अ थ्रेट इज, थ्रेट का मतलब होता है, थ्रेट का मतलब एक तरीके से भविष्य में आने वाली मुश्किल, वार्निंग भी हो सकती है, ठीक है। नेगेटिव चीजें होती है, मतलब जो नुकसान दे सकती है बिजनेस को। एक थ्रेट का मतलब बेसिकली हमें जानना है यहां पर। तो दोस्तों लिखा है यहां पर an unfavourable condition in organisation, an unfavourable condition in organisation environment which create risk और डैमेज टू द एनवायरमेंट। ऐसी कंडीशन जिसकी उम्मीद नहीं की जा सकती लेकिन फिर भी उससे नुकसान होने के चांस है। उम्मीद नहीं की जा सकती मतलब उसको हम आइडिया लगा सकते हैं लेकिन होगा उससे नुकसान ही। या फिर inherent limitation of constraint, constraint, अ, का मतलब लिमिट होता है और गलत ही है ये, मतलब नेगेटिव बात कुछ नहीं हो रही। Unfavourable condition in organisation environment which consolidate its strength, ऐसी चीज जो बिजनेस की स्ट्रेंथ को मजबूत कर देगी लेकिन है अनफेवरेबल, नहीं ऐसा भी नहीं है, जरूरी नहीं है कि मजबूत करेगी। थ्रेट का मतलब मुश्किलें होती हैं जो डैमेज कर सकती हैं, ठीक है। ए इसका सही आंसर है, ए के साथ चलेंगे भाई। वर्ड का मतलब यहां क्लियर हो रहा है जब क्वेश्चन का आंसर कर रहे हैं हम। अगले पे आते हैं, लिखा है who occupy the central position in the marketing environment. Marketing environment के अंदर मेन सेंट्रल पोजीशन कौन ऑक्यूपाई करता है, सबको क्लियर है। चार नाम लिखे हुए हैं, consumer, customer, organisation, all of the above. Consumer, A के साथ जाएंगे। अब आप पूछोगे सर कंज्यूमर और कस्टमर में डिफरेंस क्या है, कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे, नहीं पता तो ये भी बताएंगे कि नहीं पता, फिर मैं बताऊंगा। आगे चलते हैं, सेवेंथ लिखा है the price sensitivity of the market is an important factor of which element of micro economic environment. Micro economic environment में कॉस्मिक याद रखना है, कॉस्मिक होते हैं ना, इसमें प्राइस सेंसिटिविटी किसके अंदर आता है? चार ऑप्शन आपके सामने लिखे हुए आपको बताना है कि किसके अंदर आता है। तो दोस्तों supplier, market, intermediaries, customer. Market में, ठीक है जी, मार्केट में आता है। मार्केट कहां है? ये रहा मार्केट, आप निकाल सकते हो यहां से, ठीक है जी। आठवें नंबर के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और लिखा है dash with their own bargaining power affect the cost structure of the industry. Dash with the own bargaining power, यानी अपनी बार्गेनिंग पावर के साथ साथ कॉस्ट स्ट्रक्चर ऑफ इंडस्ट्री कौन अफेक्ट करता है, मतलब किस चीज की वजह से कॉस्ट स्ट्रक्चर अफेक्ट हो जाता है, बेसिकली आपको बताना है। तो चार नाम लिखे हुए हैं, इंटरमीडिएटरीज, सप्लायर्स, कंज्यूमर, गवर्नमेंट। यार कॉस्ट स्ट्रक्चर तो सप्लायर की वजह से अफेक्ट होता है, क्योंकि सप्लायर ने अगर रॉ मटेरियल देना कम कर दिया आपके बिजनेस को तो आप उसको फिर महंगा कर दोगे।
आपकी, या फिर आ, इसको छोड़ो कि कम देना शुरू कर दिया, अगर सप्लायर ने एक्सपेंसिव महँगे रेट पर रॉ मटेरियल दे रहे हैं तो आप भी अपने प्रोडक्ट की कॉस्ट बढ़ा दोगे। सिंपल ऐसे समझ लो, मान लो कि पांच रुपए का रॉ मटेरियल लेके आप छह रुपए का सामान बेच रहे थे, यानी पांच का आपने खरीदा और उसको बना के छह का बेच दिया। अब यही कह रहा है कि मैं आपको छह रुपए का बेचूँगा, तो आप मार्केट में सात का ही बेचोगे, तो आपकी कॉस्ट ही बढ़ गई, तो आपने मार्केट में ही प्राइस बढ़ा दिया, कॉस्ट भी बढ़ी प्राइस भी बढ़ा, ठीक है। प्राइस को तो छोड़ दो, कॉस्ट बढ़ी आप ये देखो, क्योंकि प्राइस तो क्या पता आप कांस्टेंट भी रखो, ऐसा भी हो सकता है, डिपेंड्स कि तुम्हें बीच में प्रॉफिट कितना हो रहा है। तो यहां पर सप्लायर आएगा, यानी एक्सप्लेन कर देता हूं, तुम चार रुपए का रॉ मटेरियल लेके दस रुपए में इसको बेचते हो, तो मान लो रॉ मटेरियल आठ रुपए का हो गया, तो तुम अब भी इसको दस रुपए में बेच रहे हो, तो आपकी कॉस्ट पहले चार थी, अब आपकी कॉस्ट आठ हो गई है, तो मुनाफा कम हो गया आपका बेसिकली इस मामले में। नाइन्थ क्वेश्चन पे आ रहे हैं दोस्तों, और ये लिखा है which of the following is not a factor of demographic environment. Demographic environment का कौन सा फैक्टर नहीं है? डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आता है, पहली बात तो ये समझ लो, ठीक है। कौन सा नहीं है? एथनिक है, पॉपुलेशन साइज है, ज्योग्राफिक डिस्ट्रीब्यूशन, इनकम डिस्ट्रीब्यूशन है, लीगल नहीं है, ये तो याद करना था। ऐसा क्वेश्चन पेपर में आने के पूरे चांस रहते हैं, बी के साथ जाएँगे। और अब आपके सामने पेश किया जाता है last question of the day, यानी of the class, business and technology are, business और टेक्नोलॉजी दोनों के बारे में है, दोनों एक दूसरे से इंटर रिलेटेड है या एक दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट है, या फिर इंटर रिलेटेड भी है इंटरडिपेंडेंट भी है, या नन ऑफ द अबव। कुछ ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। कभी बिजनेस के ऊपर टेक्नोलॉजी डिपेंडेंट है, कभी टेक्नोलॉजी के ऊपर बिजनेस डिपेंडेंट है। Both are inter related and interdependent. C इसका सही आंसर है, इसके साथ जाएँगे दोस्तों। तो आपको बता दिया गया आज की क्लास में पूरा business environment का चैप्टर। तो आज की क्लास में दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।